सुप्रीम कोर्ट ने 4 अगस्त को कांग्रेस नेता राहुल गांधी की 2019 की modi surname टिप्पणी पर उनके खिलाफ दायर आपराधिक मानहानि मामले में उनकी सजा पर रोक लगा दी है। न्यायमूर्ति बीआर गवई की अध्यक्षता वाली पीठ ने कहा, हमारा मानना है कि फैसले के प्रभाव व्यापक हैं और उनके निर्वाचन क्षेत्र के मतदाताओं के अधिकार को प्रभावित करते हैं। वायनाड के सांसद को बीजेपी नेता पूर्णेश मोदी द्वारा उनके खिलाफ दायर मामले में 23 मार्च को गुजरात की एक मजिस्ट्रेट अदालत द्वारा आपराधिक मानहानि का दोषी पाए जाने के तुरंत बाद संसद से अयोग्य घोषित कर दिया गया था। सुप्रीम कोर्ट ने इस मामले में और क्या कहा, ये विस्तार से जानने के लिए हमारा दूसरा वीडियो देखें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया गया है। खैर, अब जब राहुल गांधी की सजा पर रोक लगा दी गई है तो मुख्य सवाल ये उठता है, संसद से राहुल गांधी की अयोग्यता का क्या होगा? क्या उन्हें अपनी सीट वापस मिलेगी और मिलेगी तो कब मिलेगी? राहुल गांधी की संसद से अयोग्यता लोक प्रतिनिधित्व अधिनियम उन्नीस सौ इक्यानवे पर आधारित थी, जो दो साल या उससे ज्यादा के कारावास से दंडनीय अपराध के लिए दोषी ठहराए गए व्यक्ति की अयोग्यता का प्रावधान देता है। अधिनियम का प्रासंगिक भाग धारा 8 क्लॉज 3 कहता है, किसी भी अपराध के लिए दोषी ठहराया गया व्यक्ति और जिसे कम से कम दो साल के कारावास की सजा सुनाई गई हो, ऐसी सजा की तारीख से अयोग्य घोषित कर दिया जाएगा और उसकी रिहाई के बाद से छः साल की अवधि के लिए अयोग्य बना रहेगा। इसका मतलब ये था कि न केवल राहुल गांधी को लंबे समय के लिए संसद से प्रतिबंधित कर दिया जाए, बल्कि वह आगामी 2014 विधानसभा चुनाव भी नहीं लड़ पाएंगे। जबकि मजिस्ट्रेट अदालत ने राहुल गांधी पर जुर्माने के साथ दो साल की सजा सुनाई थी। सुप्रीम कोर्ट ने 4 अगस्त को बताया कि न्यायाधीश ने अधिकतम सजा देने के लिए विशिष्ट कारण नहीं बताए थे। Justice B R Gavai, P S Narasimha और पी वी संजय कुमार की पीठ ने कहा, इस न्यायालय की टिप्पणी के अलावा ट्रायल जज द्वारा अधिकतम सजा देने का कोई विशेष कारण नहीं बताया गया है। अगर सजा एक दिन भी कम होती तो प्रावधान अयोग्यता से संबंधित प्रावधान लागू नहीं होते। तो क्या राहुल गांधी को लोकसभा की सीट वापस मिलेगी? इसका जवाब हाँ में है। ऐसा माना जाता है कि दोष सिद्धि पर रोक लगने के बाद ये अयोग्यता अपनी प्रयोज्यता खो देगी। सुप्रीम कोर्ट के advocate on record Parasnath Singh के मुताबिक प्रक्रिया इस प्रकार होगी। औपचारिकता के तौर पर लोकसभा सचिवालय को पिछली अयोग्यता अधिसूचना को स्थगित करने के लिए एक नई अधिसूचना जारी करनी होगी, लेकिन आदर्श रूप से अधिसूचना कब तक आनी चाहिए? इसके जवाब में पारसनाथ सिंह ने बताया कि इसकी कोई समय सीमा तो नहीं है, लेकिन बहुत सरल है। जब मजिस्ट्रेट अदालत द्वारा दोषी ठहराए जाने पर उन्हें स्वचालित रूप से अयोग्य घोषित कर दिया गया था, जब दोष सिद्धि पर रोक लगा दी गई है तो तत्काल बहाली भी होनी चाहिए। उन्होंने कहा यह तत्काल ही होना चाहिए, क्योंकि उन्हें बस सुप्रीम कोर्ट के आदेश का हवाला देते हुए एक अधिसूचना जारी करनी है।
अब आते हैं सवाल पर कि अगर राहुल गांधी को तुरंत अपनी सीट वापस नहीं मिली, तब क्या होगा? इस सवाल का जवाब लक्षद्वीप के सांसद मोहम्मद फैजल के मामले से निकाला जा सकता है। राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी के नेता फैजल को हत्या के प्रयास के एक मामले में 11 जनवरी को ट्रायल कोर्ट ने 10 साल की जेल की सजा सुनाई थी। लेकिन इस साल 25 जनवरी को केरल हाईकोर्ट ने इस आधार पर सजा पर रोक लगा दी कि इससे एक और चुनाव कराना पड़ेगा और सरकारी खजाने पर अनावश्यक बोझ पड़ेगा। रोक के दो महीने से ज्यादा समय तक लोकसभा में उन्हें दोबारा बहाल करने की अधिसूचना जारी नहीं की गई तो फैसल ने सुप्रीम कोर्ट का दरवाजा खटखटाया। हालांकि शीर्ष अदालत द्वारा उनके मामले की सुनवाई से कुछ घंटे पहले लोकसभा सचिवालय ने उन्हें उनकी सीट वापस दे दी। वकील पारसनाथ सिंह ने कहा, ये एक उत्कृष्ट मिसाल और उदाहरण है कि राहुल गांधी को अब अपनी सीट वापस क्यों मिलनी चाहिए और क्योंकि उनकी सज़ा पर रोक लगा दी गई है, यदि नहीं तो उनके पास फैसल की तरह इसे शीर्ष अदालत में चुनौती देने का कानूनी उपाय है। अब आते हैं सवाल पर कि इसके बाद राहुल गांधी के खिलाफ दर्ज मुकदमे का क्या होगा, क्या ये खत्म हो गया है या फिर ये खत्म कर दिया जाएगा? तो उसका जवाब है नहीं। बॉम्बे और राजस्थान हाईकोर्ट के पूर्व मुख्य न्यायाधीश प्रदीप नंदराजोग ने पिछले एक आर्टिकल के संबंध में बताया था कि अगर शीर्ष अदालत ने राहुल गांधी की दोष सिद्धि पर रोक लगा भी दी, जो अब लगा दी गई है, तो भी उनके मामले की सुनवाई होगी और गुण दोष के आधार पर फैसला किया जाएगा। मजिस्ट्रेट अदालत ने उन्हें आपराधिक मानहानि का दोषी पाया तो राहुल गांधी ने गुजरात सत्र न्यायालय में फैसले के खिलाफ अपील की। साथ ही उन्होंने अपनी सजा पर रोक लगाने के लिए भी अर्जी दाखिल की। इस फैसले के खिलाफ जो अपील राहुल गांधी ने दायर की थी वो अभी भी लंबित है। तो बात अभी यहाँ खत्म नहीं होती है।